Hello guys, welcome to all competitive exams. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल जीके के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और ये आपके ये आने वाले एग्जाम जैसे hp police, सेक्रेटरीट और TET अन्य सभी एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन पर टैप कर दे ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सन 1948 में हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे? तो इसका आंसर हो जाएगा चार। और ये जिले कौन से थे? मंडी, महासू और सिरमौर और चंबा। ठीक है दोस्तों। और उसके बाद हमारा पांचवा जिला सन 1954 में बना था और वो जिला कौन सा था? बिलासपुर। ठीक है। और उसके बाद हमारा छठवां जिला किन्नौर बना था, वो बना था 1960 में। तो आपको ये सब फैक्ट याद रखने हैं, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1815 में संगोली संधि पर किन दो पक्षों ने हस्ताक्षर किए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा गोरखा और अंग्रेज। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पहली विधानसभा किस वर्ष स्थापित हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक विधानसभा क्षेत्र है? तो इसका आंसर हो जाएगा कांगड़ा में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचली पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा सन 1956 में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1950 में नालागढ़ किस राज्य का हिस्सा था? तो इसका आंसर हो जाएगा पंजाब का। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कितने मंडल आयुक्त है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन। और ये कौन कौन से हैं? शिमला, मंडी और कांगड़ा। ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोरंज किस जिले की तहसील में है? क्वेश्चन है, भोरंज किस जिले की तहसील है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमीरपुर। ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सन टेम्पल कहाँ है? इसका आंसर हो जाएगा नीरथ में। और ये नीरथ कहाँ पड़ता है? सराहन में। ये क्वेश्चन आपको इस तरह भी पूछा जाता है कि नीरथ किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपका आंसर हो जाएगा सतलुज। ठीक है दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी की सेना ने कांगड़ा में कौन से मंदिर को नष्ट किया?
क्वेश्चन है, महमूद गजनवी की सेना ने कांगड़ा में कौन से मंदिर को नष्ट किया? आंसर है ब्रिजेश्वरी मंदिर। और ये कब किया था? एक हज़ार नौ ईस्वी में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिडिंबा देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा मनाली। और मनाली में ये कहाँ पर है? डुंगरी में। और वहां पे ये मेला आयोजित किया जाता है जिसे डुंगरी कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारकंडे मंदिर किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा बिलासपुर जुखाला। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्नर देश नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन हिमाचल पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा एल सी पांडे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश कला और संस्कृति अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय का उत्पादन मुख्य किन जिलों में होता है? क्वेश्चन है, चाय का उत्पादन मुख्यतः किन जिलों में होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कांगड़ा और मंडी में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथपा जाखड़ी जल विद्युत परियोजना किस जिले पर चलाई जा रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा सतलुज। और ये नाथपा जाखड़ी है कहां पर? ये पड़ता है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्रा परियोजना कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा शिमला में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले का है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमीरपुर में। और ये कितना है? चार सौ सात। अगर आपसे पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश में सबसे साक्षर जिला कौन सा है, तो आपका आंसर होगा हमीरपुर। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश आयुर्वेदिक फार्मेसी कहाँ है? तो इसका आंसर होगा जोगिंदर नगर में। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना आरंभ की गई थी? तो इसका आंसर होगा सन 1999 में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी साहित्य के विख्यात साहित्यकार का जन्म हिमाचल प्रदेश के कसौली कस्बे में हुआ, वे कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान पटना से शिमला कब बदला गया? तो इसका आंसर होगा 1956 में। अगर आपसे एग्जैक्टली पूछा जाए कि यह कहां पर स्थित है, तो आपका आंसर होगा बैमलोई, बैमलोई शिमला में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी का निवास स्थान हिमाचल में स्थित है। तो इसका आंसर होगा कुल्लू। और कुल्लू में कहां पर है? प्रीणी नामक जगह पर।
हमारा लास्ट एंड अंतिम क्वेश्चन है, कालका शिमला रेलवे लाइन पर पहली बार यात्री रेल कब चलाई गई थी? तो इसका आंसर होगा 9 नवंबर 1903 में। ठीक है दोस्तों, और इसकी लंबाई कितनी है? 96.5। ठीक है दोस्तों, तो ये थे दोस्तों आज के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट hp gk के क्वेश्चन। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और साथ ही साथ जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।